Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आप भी parlour Jaisa pedicure ghar pe करना चाहते हैं तो चलिए मैं आज आप लोग के लिए ये वीडियो लेके आई हूँ कि आप parlour Jaisa pedicure ghar pe कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो में देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है कॉटन, थिनर, नेल कटर और एक नेल फाइलर और इसके बाद एक नेल पेंट। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एम कैफे केने का स्क्रब है। यहाँ पे आप किसी भी ब्रांड का स्क्रब ले सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे है पॉलिशिंग ऑयल, ये नहीं भी हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बाद है बॉडी लोशन, आप अदर कोई भी ब्रांड का आप लोशन ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम नेल पेंट जो लगाए हैं उसको रिमूव कर लेंगे और उसके बाद नेल कट कर लेंगे। अगर आपको नीड है कटिंग की तो आप कट कर लेंगे। तो मैंने अपने नेल को कट कर लिया है। जो भी शेप चाहिए आपके ऊपर है, आप वैसा कटिंग कर लें। और इसके बाद मैंने यहाँ स्क्रबर लिया है, नेल स्क्रबर। आप स्टील का भी जो फाइलर आता है उसको भी ले सकते हैं, आप इसको भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नेल को क्लीन कर लिया है। जो भी ऊपर डर्ट वगैरह जम जाते हैं उसको मैंने इससे क्लीन कर लिया है। सारे नेल पे इसी तरीके से क्लीन कर लेंगे और साइड से हम लोग स्किन को खींच के रखेंगे, क्योंकि स्किन में अगर लगेगी तो स्किन छिल जाएगी। इसके लिए सारे नेल को मैंने कट भी कर लिया और स्क्रब भी कर लिया। अब इसके बाद बारी आती है स्क्रब की। तो मैंने यहाँ पे स्क्रब लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा पॉलिशिंग ऑयल ऐड किया है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, आप डायरेक्ट पानी का भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने सिर्फ नीचे में इसको लगाया है, मैं आपको पानी के साथ भी ऐड करके दिखाती हूँ। फिंगर पे बहुत सारे डर्ट वगैरह जमे रहते हैं तो आप स्लो स्लो से आप इसको स्क्रब कर लेंगे जहाँ जहाँ आपको नीट लग रही है, पूरे पैर पे, उंगलियों पे, नेल पे, हर जगह। अभी मैंने क्या किया कि स्क्रब में पानी को मिक्स कर लिया और उसके बाद मैंने यहाँ पे लगाया है पूरे ठेहुने के नीचे, पूरे पैर में। और जब हम लोग का वैक्सिंग किया हुआ पैर रहता है तो और भी बहुत अच्छे से पैर क्लीन हो जाता है। तो आप ध्यान रखेंगे कि पहले वैक्सिंग करवाएं, उसके एक दो दिन के बाद आप इस तरीके से घर पे पैर को साफ कर सकते हैं। तो आप लगभग पाँच से सात मिनट दोनों पैर पे लगभग दस मिनट आप स्क्रब कर लेंगे।
आप इस तरीके से एरियो के पास भी अच्छे से स्क्रब को कर लेंगे, पैर के पीछे भी हर जगह। मैंने यहाँ पे बार बार पानी का यूज किया और थोड़ा सा स्क्रब भी लेते गया है। जैसे जैसे मुझे नीड थी वैसे वैसे मैंने स्क्रब का भी यूज किया है। पूरे पैर पे हम स्क्रब कर लेने के बाद फिर हम स्टेप को बंद भी करते हैं इस तरीके से। और इसके बाद मैंने यहाँ नॉर्मल पानी से क्लीन कर लिया है। आप देखिए कि एक ही बार मैंने स्क्रब किया और कितने अच्छे से पैर क्लीन हो चुके हैं। इसके बाद मैंने एम कैफे केने का लोशन लिया है। पैर को अच्छे से क्लीन कर देने के बाद मैंने लोशन से ही मसाज किया है। और मसाज भी हम पाँच मिनट करते हैं, जिससे कि पैर को तो आराम मिलता ही मिलता है, साथ ही बहुत अच्छा सा ग्लो भी आ जाता है पैर में। बॉडी को भी ना, बॉडी भी हम लोग की बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, हाथ पैर भी बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, तो इस तरीके से हम लोग लोशन का यूज करते हैं। और यहाँ पे भी लास्ट में स्टेप को बंद करते हैं, तो मैंने स्टेप बंद कर दिया है। नेल पे लाके हम लोग लास्ट में दबा देते हैं, जिससे कि बहुत ही आराम मिलता है। पांच बार हम कम से कम ऐसा करेंगे, प्रेशर दे के करेंगे, जिससे कि जो क्लाइंट है या जिस किसी का हम कर रहे हैं उसको अच्छा लगे। एरियो को भी हम इस तरीके से दबा देते हैं, जिससे कि बहुत ही आराम मिलता है और आपको parlour Jaisa ग्लो भी आ जाएगा पैर में, निखार भी आ जाएगा, पैर अच्छे से क्लीन भी हो जाएंगे, जो भी डेड स्किन है वो सब रिमूव हो जाते हैं। मैंने यहाँ पे स्टेप को बंद कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे मैंने पॉलिशिंग ऑयल लिया है। आप चाहे तो नारियल तेल का भी यूज कर सकते हैं। मैंने पूरे पैर में इसको लगा लिया है और यहाँ पे मेरी pedicure कंप्लीट हो गई है। अब मैं यहाँ पे नेल पेंट लगाऊंगी, जिससे कि मेरे पैर और भी अच्छे दिखे। इससे भी हम लोग मसाज कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्टेप बंद करने के बाद बारी आती है नेल पेंट की, तो आप अपने पसंदीदा कलर चूज कर ले और नेल पेंट लगा ले। फिर हो गई आपकी pedicure घर पे ही parlour जैसी। आप इसको वीक में एक बार कर सकते हैं, जिससे कि आपके पैर या हाथ दोनों बहुत ही अच्छे से क्लीन रहेंगे और अच्छे भी दिखेंगे। तो ये है मेरा फाइनल लुक। आप लोग को अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए मेरे वीडियो को और खूब सारा प्यार दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।